हेलो दोस्तों, अर्ली फाइनेंशियल AZadi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तीन कंपनियाँ SAIL, HUDCO और Aditya birla sun life AMC, उन्होंने dividend declare किया हुआ है। इनके डिविडेंड से जुड़ी हर एक इंपॉर्टेंट बात हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। शुरुआत हम करते हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डिविडेंड के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रुपए का डिविडेंड कंपनी ने डिक्लेयर किया हुआ है। रिकॉर्ड डेट जो इस डिविडेंड की है वो है ट्वेंटी फोर्थ मार्च को। अगर आप देखेंगे शेयर प्राइस अभी 85 रुपीस के आसपास में है। तो मैं सिर्फ अगर डिविडेंड आज के डिविडेंड को ही मैं अगर देखूँ तो जो डिविडेंड यील्ड जो आ रही है वो 1.18% की आ रही है। अब जब हम डिविडेंड की एनालिसिस कर रहे हैं तो थोड़ा डीप में जाना जरूरी है, क्योंकि उससे आपको आइडिया मिल सकता है कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया एक डिविडेंड स्टॉक है या नहीं। तो हमने कुछ एनालिसिस यहाँ पर की है पिछले 12 सालों के स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डिविडेंड की, और यहाँ पर हमको कुछ बिल्कुल शॉकिंग चीजें पता चली है। जैसे आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 11, 12, 13, 14 उस समय में स्टील जो SAIL है उसका डिविडेंड दो रुपया चालीस, फिर दो रुपया, दो रुपया ऐसे करके आ रहा था। लेकिन 2016 से 20 इन पाँच सालों में चार साल डिविडेंड नहीं आया है। और ये बहुत कुछ डिविडेंड कंसिस्टेंसी के बारे में बताती है कि डिविडेंड कंसिस्टेंट नहीं है। और इसका बहुत बड़ा रीजन है कि कंपनी ने 2016, 17, 18 इन तीन सालों में लॉसेस बुक किए थे। ये स्टील सेक्टर में होता है दोस्तों, और इस रिस्क को बिल्कुल ध्यान में रखना चाहिए। जब बहुत अच्छा स्टील सेक्टर चल रहा होता है, उनको रियलाइजेशन अच्छे मिल रहे होते हैं, उनको जो स्टील में जो स्प्रेड्स अच्छे मिल रहे होते हैं, जैसे जो रॉ मटेरियल है उसमें जो खर्चा लगा और फाइनल प्रोडक्ट बनाने में जो खर्चा लगा, वहाँ उसको स्प्रेड्स कहा जाता है। स्प्रेड्स कम होंगे तो ज़्यादा मुनाफा नहीं होगा, स्प्रेड्स ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा मुनाफा होगा। और हमने वो ज़्यादा मुनाफा वाला भी समय देखा है। कब देखा है? बिल्कुल पिछले साल में, पिछला फाइनेंशियल ईयर में देखिए, वही डिविडेंड आठ रुपया पचहत्तर पैसा SAIL के द्वारा दिया गया था, जहाँ पर कंपनी ने पास्ट में एक बार भी डिविडेंड नहीं दिया हुआ था, पिछले पाँच सालों में, चार साल में डिविडेंड नहीं दिया था, लेकिन आठ रुपया पचहत्तर पैसे का डिविडेंड उन्होंने फाइनेंशियल ईयर 22 में दिया हुआ था। और उस साल में, मतलब पिछले फाइनेंशियल ईयर में बारह हजार करोड़ से ऊपर का SAIL ने प्रॉफिट किया हुआ था। ठीक है, अब हम 2022-23 फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहे हैं, जो अभी हमारे पास जो लेटेस्ट डेटा है वो क्या कह रहे हैं, SAIL ने एक रुपया का डिविडेंड दिया है। इनफैक्ट ये डिविडेंड कम है, इसीलिए देखिए डिविडेंड आए लेकिन पास्ट हिस्ट्री भी जानना जरूरी है। नौ महीनों का SAIL का प्रॉफिट कुछ 850 करोड़ के आसपास में है, जो पिछली बार 12,000 करोड़ के आसपास में था। तो आप देख सकते हैं किस हिसाब से जो प्रॉफिट्स हैं वो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के डिप हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर हम आप कोई कंपनी को दोष नहीं दे सकते हैं, ठीक है। ऐसा ही आपको टाटा स्टील में भी देखने को मिलेगा और जो दूसरी स्टील कंपनी है वहाँ देखने को मिलेगा।
ये नेचर ऑफ बिजनेस है। बिजनेस एनालिसिस, स्टॉक एनालिसिस जब भी आप करें तो नेचर ऑफ बिजनेस जरूर समझिए। अगर यही कोई आईटी कंपनी होती, फॉर एग्जांपल ये आईटी कंपनी होती और इस तरीके से ऊपर नीचे वोलाटाइल होता तो चिंता हो सकती थी। अगर ये कोई एफएमसीजी की कंपनी होती है जो शैम्पू है या बिस्किट्स है जो बिक्री करती है, जैसे डाबर हुआ, एचयूएल हुआ या फिर मैरिको हुआ, तो फिर चिंता हो सकती थी। लेकिन यहां पर ये नेचर ऑफ बिजनेस है, स्टील साइकिल बढ़िया चलेगी, बढ़िया जो है प्रॉफिट्स हो सकते हैं, बढ़िया यहां पर डिविडेंड भी हो सकते हैं। अभी स्टील साइकिल फिर से थोड़ा नीचे जा रही है। अब एक्टिव इन्वेस्टर्स को बिल्कुल ध्यान में रखना चाहिए कि अगली बार फिर कब स्टील साइकिल जो है ऊपर की तरफ जाएगी। तो हमने पहला नाम जो डिस्कस किया SAIL, दो नाम और बाकी है, HUDCO और Aditya birla sun life AMC। दोस्तों यहां पर हमको आपका बहुत प्यार जरूर मिलता है दोस्तों, बहुत सारे लाइक्स भी हमें मिलते हैं, लगभग चैनल के 98% लाइक रेशियो है, लेकिन बहुत सारे लोग सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपके पास इंफॉर्मेटिव एनालिटिकल वीडियोस आते रहे, सिर्फ इधर उधर की बातें ना होती रहे, आपके पास डेटा आते रहे। देखिए दूसरा डिविडेंड है HUDCO का डिविडेंड। HUDCO ने कैसा डिविडेंड दिया है, 75 पैसा का डिविडेंड दिया है। अब ये मैं आपको एनालिसिस करके बताऊंगा कि ये ज्यादा है या कम है। रिकॉर्ड डेट है इस डिविडेंड की मार्च 22 को। अभी आप शेयर प्राइस देखेंगे कितना है अभी शेयर प्राइस, अभी 45 रुपीस के आसपास में शेयर प्राइस है। तो हम देख लेते हैं कि डिविडेंड यील्ड कैसी बन रही है। तो डिविडेंड यील्ड अभी का जो शेयर प्राइस है उसके हिसाब से आप देखेंगे 1.67% की डिविडेंड यील्ड बन रही है। लेकिन एक और फाइनल डिविडेंड भी एक्सपेक्टेड किया जा सकता है अगर हम HUDCO की डिविडेंड हिस्ट्री को देखें। और अभी का जो 75 पैसे का जो डिविडेंड है ये मुझे बहुत सरप्राइजिंग भी नहीं लगा, क्योंकि पास्ट में देखिए दो बार जनरली HUDCO की तरफ से डिविडेंड आता है, ठीक है। एक बार मार्च में इसी समय में डिविडेंड आता है और दूसरी बार जब फाइनल रिजल्ट्स आते हैं मई के महीने में, जून के महीने में जब रिजल्ट्स आते हैं उसके बाद जो डिविडेंड डिक्लेयर होता है और उसकी जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट होती है वो जनरली अगस्त सितंबर महीना की हो जाती है और मैक्सिमम कंपनियों का फाइनल डिविडेंड का वैसा ही रहता है, ठीक है। अब जैसे देखिए पिछले साल 75 पैसा तो डिविडेंड उन्होंने डिक्लेयर किया था, फिर बाद में दो रुपया पचहत्तर पैसे का डिविडेंड डिक्लेयर किया, तो साढ़े तीन रुपया का डिविडेंड। अगर मुझे डिविडेंड यील्ड को कैलकुलेट करना है पिछले साल के हिसाब से तो मैं साढ़े तीन रुपए को मैं अभी का जो भी शेयर प्राइस है, अगेन हर इन्वेस्टर का अलग-अलग शेयर प्राइस हो सकता है, मैं अभी का ही शेयर प्राइस ले रहा हूं फोर्टी फाइव रुपीज के आसपास में, तो डिविडेंड यील्ड लगभग seven point seven eight percent हो रही है, जो कि मुझे लगता है एक स्ट्रॉन्ग डिविडेंड यील्ड है। अभी भी 75 पैसा का डिविडेंड है और उम्मीद की जा सकती है कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं एक और डिविडेंड डिक्लेयर करेंगे। अब देखिए फाइनेंशियल ईयर 21 देखिए, फिर से मार्च के महीने में उन्होंने 75 पैसे का ही डिविडेंड डिक्लेयर किया था, लेकिन फिर बाद में एक रुपया बयालीस पैसे का डिविडेंड डिक्लेयर किया था। फिर उससे पहले देखिए मार्च 2020 में, कोविड वाला साल, उस समय में भी अगर आप देखेंगे पचहत्तर पैसे का डिविडेंड था और दो रुपया पैंतीस पैसे का फाइनल डिविडेंड था। तो हम देख रहे हैं कि 75 पैसा मार्च में डिविडेंड बिल्कुल कॉमन रह रहा है, लेकिन बाद में फाइनल रिजल्ट्स जब आ रहे हैं तो एक और डिविडेंड आ रहा है, जैसे दो रुपया पैंतीस है या फिर एक रुपया बयालीस है, फिर दो रुपया पचहत्तर जो पिछली बार था। और देखिए कंपनियाँ प्रॉफिट्स करती रहेंगी तो डिविडेंड भी बढ़ता रहेगा, ठीक है। तो वो फिर उसके बाद हमको पता चलेगा कि डिविडेंड है या नहीं। जैसे पिछले साल के कंपैरिजन में तो एक अच्छी डिविडेंड यील्ड यहाँ पर बन रही है, और अभी जो 75 पैसे का डिविडेंड है ये पास्ट हिस्ट्री के हिसाब से देखें तो ये एक्सपेक्टेड भी था। नेक्स्ट नाम Aditya birla sun life AMC, उन्होंने पांच रुपए का dividend declare किया है और रिकॉर्ड डेट है मार्च 24। शेयर प्राइस आप देखेंगे 357 रुपीस का शेयर प्राइस है, और अगर आप पांच रुपए का जो डिविडेंड है उसको अभी के हिसाब से अगर आप, अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 1.40% की डिविडेंड यील्ड बन रही है, जो कि एक ठीक-ठाक यहाँ पर यील्ड हो सकती है। लेकिन क्या एक और डिविडेंड का एक्सपेक्टेशन हो सकता है, उसको हम थोड़ा देखते हैं। अब देखिए Aditya birla sun life AMC में एक इशू है कि हमारे पास जैसे SAIL की तरह 10-12 साल के डेटा नहीं है, HUDCO के भी 5-6 साल के डेटा है, लेकिन इनकी लिस्टिंग को एक्चुअली में अभी 3 साल ही नहीं हुए हैं। तो हमारे पास सिर्फ पिछला फाइनेंशियल ईयर का ही डेटा है, और पिछले फाइनेंशियल ईयर में अगर आप देखेंगे दो बार डिविडेंड उनके द्वारा आया था, एक बार फाइव रुपीज सिक्सटी पैसा और एक बार फाइव रुपीज एटी फाइव पैसा का। तो जो डिविडेंड था, अगर आप, मैं यहां पर कैलकुलेट भी आपके सामने यहां पर कर रहा हूं, वो इलेवन रुपीज फोर्टी फाइव पैसे का डिविडेंड था। अब देखिए शेयर प्राइस तो मैंने बोल दिया 357 है, लेकिन शेयर प्राइस एक्चुअली में बहुत गिरा हुआ है। एक टाइम में शेयर प्राइस ने 500 भी देखा है, 450 का भी लेवल देखा हुआ है। अगर मैं मानूं फॉर एग्जांपल आपने, अ, 400, आपकी 480 के आसपास में आपकी बाइंग प्राइस है, ठीक है। अगर मैं इसको अगर एनालाइज करता हूं तो आपकी क्या डिविडेंड यील्ड हो सकती है, ठीक है। तो यहां पर क्या करना है, जो भी, अ, डिविडेंड है और शेयर प्राइस के साथ हम यहां पर, अ, करेंगे, डिवाइड करेंगे तो हमको परसेंटेज मिलेगा। परसेंटेज हमको मिल रहा है two point, two point four percent के आसपास की, जो कि एक ठीक ठाक यील्ड है। लेकिन अगेन अभी का 357, बट मुझे नहीं लगता है 357 सही रहेगा क्योंकि इस प्राइस में तो पिछले साल का डिविडेंड नहीं आया होगा। अब हिस्ट्री अगर हम देखें तो एक और डिविडेंड जैसे जुलाई के महीने में पिछले साल मिला था, जब फाइनल रिजल्ट्स जब आए थे, तो एक और एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जुलाई के महीने में एक और डिविडेंड आ सकता है। देखते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या डिसाइड करते हैं, इस बार फाइनल डिविडेंड आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो फिर हमको क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में ही पता चलेगा। इनफैक्ट तीनों ही कंपनियां SAIL, HUDCO और ABSL AMC, तीनों के इंटरिम डिविडेंड आए हैं और पिछले कुछ सालों की अगर हम हिस्ट्री देखें तो फाइनल डिविडेंड का भी एक्सपेक्टेशन तीनों में रह सकता है। अगर पिछले साल या पिछले तीन चार साल में उन्होंने जैसा डिविडेंड दिया है उसकी अगर हम एनालाइज करें तो मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू जरूर मिली होगी। एनालिसिस आपको अच्छी लगे तो चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करिएगा। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों। अगर कोई एक चीज के मैं बिल्कुल खिलाफ हूं तो वो है स्टॉक टिप्स। स्टॉक टिप्स सब जगह घूमती रहती है, सोशल मीडिया हो या फिर न्यूज चैनल्स हो, लेकिन अगर इन्वेस्टर का खुद का एक रिसर्च प्रोसेस हो जहां पर वो जानता हो कि कौन से रिसर्च टूल्स हैं, कैसे एनालिसिस की जाए और किस जगह से एनालिसिस की जाए, तो क्या होगा, वो अपना खुद का एक रिसर्च फ्रेमवर्क बना सकते हैं, जिसके बारे में हम बात करेंगे स्टॉक सिलेक्शन के कोर्स में। और ये कोर्स आपको एक बहुत बड़े डिस्काउंट में मिल रहा है, जहां पर आप अपने लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन के लिए एक छोटा सा कदम उठा रहे हो एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर बनने की तरफ।